सबसे पहले सभी को शुभ विजय। तो बात अभी ये है, LG g8x का चार्जिंग को लेकर काफ़ी इशू आ रहा है। इनबॉक्स चार्जिंग अडाप्टर नहीं दिया गया तो इसके लिए तो आएगा। तो अभी एक प्रॉब्लम देखा जा रहा है, काफ़ी सारे लोगों को एक कन्फ्यूजन हो रहा है, क्या 20 वाट का Realme, Oppo, Vivo and OnePlus का जो चार्जर अडाप्टर है इससे चार्ज कर पाएंगे हम लोगों का फ़ोन, जो नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा वो हम लोग ये video में बोलेंगे। इसके साथ काफ़ी सारे लोग ये बोल रहे हैं 27 वाट का चार्जिंग अडाप्टर जो Xiaomi का है उस अडाप्टर से क्यों 18 वाट से चार्ज हो रहा है, क्यों 20 वाट या 21 वाट में चार्ज नहीं हो रहा है। ये भी हम लोग ये video में आपको बोलेंगे क्यों आपका फ़ोन में 20 वाट या 21 वाट में चार्ज नहीं हो रहा है 27 वाट का चार्जिंग अडाप्टर होते हुए भी, क्यों आपका फ़ोन 18 वाट में चार्ज हो रहा है एंड क्यों आपको 18 वाट का चार्जिंग अडाप्टर ही लेना चाहिए। इवन मैं भी पहले चार्जिंग अडाप्टर जब रिकमेंड किया था, मैं 27 वाट का चार्जिंग अडाप्टर भी रिकमेंड किया था, बट बाद में मैं कुछ चीज़ नोटिस किया जिसके तौर पर मैं ये video में आपको बोलूँगा क्यों आपको 18 वाट का चार्जिंग अडाप्टर साथ ही जाना चाहिए। तो चलिए कंप्लीट video देखते रहिए। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम लोग क्लैरिफाई कर देते क्यों Oppo, Realme, Vivo and OnePlus का 20 वाट का चार्जिंग अडाप्टर सपोर्ट नहीं करेगा, because of ये जो चार कंपनी है, ये चार कंपनी की जो मेन टेक्नोलॉजी है ये एक ही तरह का टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करता है और कंप्लीट अलग एक टेक्नोलॉजी है जो क्वालकॉम का सर्टिफाइड चार्जिंग टेक्नोलॉजी नहीं है। और ये रीजन के लिए जो है आप देखेंगे ये चार कंपनी का जो चार्जिंग अडाप्टर होता है फास्ट चार्जर का, वो आपका कोई भी आप क्वालकॉम सर्टिफाइड चार्जर एयरफोन बोलिए उधर आपको सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। वो आप कोई भी फ़ोन देख लीजिए आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। एंड इवन अगर आप ये चार्जर अडाप्टर से कोई फ़ोन में चार्ज भी करेंगे तो जो है चार्ज भी ठीक से नहीं होगा एंड आपका फ़ोन के लिए वो रिस्क भी है। तो इसलिए मैं हमेशा रिकमेंड करूँगा आप आपका LG g8x किसी तरह ये चार ब्रांड का अगर आप 20 वाट या 30 वाट का चार्जिंग अडाप्टर से चार्ज कर रहे हैं तो मत कीजिए, वो आपका फ़ोन के लिए अच्छा होगा। हो सके तो 10 वाट का स्लो चार्जर से चार्ज कीजिए, बट ये सब चार्जर से मत कीजिए। तो पहला गया ये चीज़, ये जो है नेक्स्ट है 27 वाट का चार्जिंग अडाप्टर से चार्ज कर रहा हूँ बट 18 वाट से चार्ज हो रहा है, उसका ऊपर में चार्ज नहीं हो रहा है। इसको देखने के लिए काफ़ी सारे लोग जो एम्पियर नाम का जो प्ले स्टोर में एक ऐप है उससे देख रहा है तो उधर दिखा रहा है मैक्सिमम 18 वाट में ही चार्ज हो रहा है। तो इसका रीज़न क्या है, इसके जानने के लिए आपको कुछ चीज़ जानना पड़ेगा। हम लोग आपको एग्जाम्पल के तौर पर इधर 18 वाट का चार्जिंग अडाप्टर एंड 15 वाट का चार्जिंग अडाप्टर इधर दिखा रहा है। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे कोई फ़ोन में जो चार्जर है उसमें कितना वाट में चार्ज होगा मैक्सिमम वो देखने को मिलता है। जैसे Xiaomi का 27 वाट का चार्जिंग अडाप्टर मैक्सिमम 27 वाट में ही आपको पावर डिलीवर किया जाएगा आपका फ़ोन में, अगर सपोर्ट है तो। हम लोगों का फ़ोन में 21 वाट का मैक्सिमम सपोर्ट है तो 20 वाट 1 में होना चाहिए, बट नहीं हो रहा है। इसका रीज़न क्या है, जो चार्जर होता है ना उसमें जो मैक्सिमम वाट बोला जाता है उसमें सिर्फ नहीं, उसका नीचे काफ़ी सारा रेटिंग में चार्ज होता है। जैसा 27 वाट का जो चार्जिंग अडाप्टर है वो मैक्सिमम 27 वाट में चार्ज होता है, उसका नीचे जो है 22.5 वाट में चार्ज होता है, उसका नीचे 18 वाट में चार्ज होता है, उसके नीचे 15 वाट में होता है, उसका नीचे कुछ चार्जिंग अडाप्टर में 12 वाट में होता है, नहीं भी होता है। इस तरह का मैं देखा, मैं कॉन्फर्म नहीं बोल पा रहा हूँ। एंड उसका नीचे जो है 10 वाट में चार्ज होता है एंड इसका नीचे 7 वाट एंड 5 वाट, इस तरह से डिवाइड किया जाता है चार्जिंग का स्पीड। तो जो फ़ोन में आप जब कोई चार्जिंग अडेप्टर लगाएंगे तो मैक्सिमम अगर उसमें 27 वाट का सपोर्ट है तो शुरू में वो 27 वाट में ही चार्ज शुरू होगा। डिपेंड ऑन अगर आपका 2% 3% चार्ज दे रहा है तब। बाद में जो जितना चार्ज आपका हो जाएगा फुल फिल होगा एक बाद में, तब जो है चार्जिंग का स्पीड जो है वो नीचे होते रहेगा। मतलब एक टाइम का बाद देखेंगे आपका फ़ोन 18 वाट में चार्ज हो रहा है, 27 वाट का एडाप्टर होते हुए भी। एक टाइम की बात देखेंगे वो और भी नीचे आएगा 15 वाट, इवन एकदम लास्ट में जाकर मतलब 95% इस टाइम का कंडीशन में जाकर ये जो है 5 वाट में चार्ज होता है। Because of आपका जो फ़ोन है उसका बैटरी को अच्छा रखने के लिए कंप्लीट फास्टली चार्ज नहीं होता है। ठीक इस कंडीशन में अगर आप देखेंगे ये जो 27 वाट का Xiaomi का चार्जिंग अडेप्टर है ये जो है मैक्सिमम 27 वाट तो सपोर्ट कर रहे हैं, बट अगर आप देखेंगे 22.5 वाट का जो है वाट, उस वाट का नीचे जो है सीधा 18 वाट को सपोर्ट करते हैं। बीच का जो है 20 वाट, 19 वाट या 21 वाट, ये तीन जो है ये सपोर्ट नहीं करते हैं। तो आपका फ़ोन 21 वाट सपोर्ट हो सकता है, बट आपका जो Xiaomi का 27 वाट का चार्जिंग एडाप्टर है ये जो है आपका 18 वाट के ऊपर जाएगा तो एकदम सीधा 22.5 वाट में चार्ज होते लगेगा, बट आपका फ़ोन 21 वाट को मैक्सिमम सपोर्ट करता है। तो इसके लिए जो है ये कंडीशन में आपका फ़ोन मैक्सिमम 18 वाट में चार्ज हो रहा है, 21 वाट में चार्ज नहीं हो पा रहा है। Because of आपका जो चार्जिंग एडाप्टर है उधर 21 वाट का किसी तरह पावर डिलीवर करने का सिस्टम नहीं है। तो यही है मेन रीज़न जिसके लिए आपका फ़ोन 27 वाट में चार्ज, 27 वाट का चार्जिंग एडाप्टर होते हुए भी आपका फ़ोन 21 वाट या 20 वाट में चार्ज नहीं हो रहा है, 18 वाट में हो रहा है। एंड इसके लिए जो है मैं रिकमेंड करूंगा आप जो है 27 वाट का चार्जिंग एडाप्टर मत लीजिए। लेना है तो 18 वाट का चार्जिंग एडाप्टर एम्ब्रेन का जो है काफ़ी सारा टाइम फ्लिपकार्ट में 250 रुपये 60 रुपये में मिलता है एंड ज़्यादा से ज़्यादा टाइम 300 के नीचे ही मिलता है। तो वो चार्जिंग एडाप्टर लीजिए, इससे जो है आपका पैसा भी बचेगा और आपको एक अच्छा चार्जर भी मिल जाएगा। तो ये है ओवरऑल एक छोटा सा इन्फॉर्मेटिव video एंड मैं आपको एक्सप्लेन किया क्यों आपका स्मार्टफोन में ये काम नहीं कर रहा है, 18 वाट से ही चार्ज हो रहा है। आशा कर रहा हूँ आपको ये video काफ़ी अच्छा एंड हेल्पफुल हुआ। video अच्छा लगने पर video में एक लाइक देकर हम लोग को ये video का लाइक टारगेट जो 50 रखा गया वो जरूर फिल कीजिए। और कुछ भी जानना है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जाइए, कमेंट कीजिए, आपका कमेंट का आंसर आपको जरूर मिल जाएगा LG G8 related. And अगर चैनल में नया हो तो चैनल सब्सक्राइब करो, पास में जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए, तो इस तरह video का फ्यूचर नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। है ना, हम लोग जो है LG g8x का 15 वाट चार्जिंग एडाप्टर से किस तरह से चार्ज हो रहा है उसका video ऑलरेडी बना लिया, तो हम लोग फ्यूचर में कंप्लीट एक video दे देंगे आपको, वो भी आप देखेंगे। तो 15 वाट से कितना टाइम लगेगा, 18 वाट से भी हम लोग करेंगे। G8X जो g8x है इसका रिलेटेड हम लोग और भी काफ़ी video करेंगे, जिसके अंदर गूगल कैमरा का रिलेटेड है, टिप्स एंड ट्रिक्स रिलेटेड है, काफ़ी सारा video, मिनिमम 6 से 7 तो video आएगा ही नियर फ्यूचर एक दो सप्ताह के अंदर।